नमस्कार, मैं हूँ वीरेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Adhikar Express. देश में लॉकडाउन के 40 दिनों के बाद जैसे ही शराब के ठेके खुले, वैसे ही मदिरा के दीवाने ठेकों पर टूट पड़े। शराब के लिए लंबी लंबी कतारें लग गई। लोग ऐसे मारा-मारी करने लगे जैसे उन्हें शराब नहीं मिली तो आज वह जिंदगी की सबसे प्रमुख लड़ाई हार जाएँगे। इस दौरान उन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग यानी सामाजिक दूरी की जमकर धज्जियाँ उड़ाई। एक ही दिन में यूपी में 300 करोड़ से ज़्यादा की बिक्री हो गई तो राजस्थान में दो घंटे के भीतर ही करीब 60 करोड़ रुपए की शराब बिक गई। आपके मन में यह प्रश्न उठ रहा होगा कि देश में corona जैसी महामारी का प्रकोप है, ऐसे समय में राज्य सरकारें शराब के ठेके खुलवाने पर क्यों उतारू हैं? चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल शराब राज्यों के लिए राजस्व का एक बड़ा स्रोत है। शराब की बिक्री से राज्यों को सालाना 24 परसेंट तक की आय होती है। शराब नहीं बिकने से राज्य, राज्यों को हर दिन 700 करोड़ रुपए तक का नुकसान हो रहा था। यही कारण है कि लॉकडाउन के दौरान कई राज्य शराब की दुकानों को खोलने की मांग कर रहे थे। माना जा रहा है कि राज्य सरकारों को हो रहे राजकोषीय घाटे को कम करने के लिए ही लॉकडाउन के बावजूद शराब की दुकानें खोली गईं। कुछ दिन पहले पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने केंद्र सरकार से शराब की दुकानें खोलने की अनुमति मांगी थी, लेकिन सरकार ने उनकी इस मांग को ठुकरा दिया। अमरिंदर सिंह ने एक साक्षात्कार में बोला भी कि उनकी सरकार को 6,200 करोड़ रुपए की कमाई एक्साइज ड्यूटी यानी उत्पाद शुल्क से होती है, जो प्रति महीना 521 करोड़ रुपए बनता है। लेकिन पिछले तिरालीस दिनों से शराब के ठेके बंद होने के कारण राज्य सरकार को इस बड़ी आमदनी से हाथ धोना पड़ रहा है। उन्होंने कहा, मैं यह घाटा कहाँ से पूरा करूँगा? क्या दिल्ली वाले मुझे पैसा देंगे? वो तो एक रुपया भी नहीं देने वाले। जबकि उत्तर प्रदेश सरकार में आबकारी मंत्री राम नरेश अग्निहोत्री कहते हैं, उत्तर प्रदेश सरकार को शराब की बिक्री बंद होने से प्रति माह पौने तीन हजार करोड़ रुपए के राजस्व का नुकसान हो रहा है। वहीं राजस्थान के एक मंत्री तो यहाँ तक कह गए कि शराब से गला तर करने से उसमें मौजूद corona खत्म हो जाएगा। इतना ही नहीं, आईपीएस पंकज ने ट्वीट करते हुए व्यंग्यात्मक लहजे में कहा कि क्या कहा जाए कि जिन्हें बेवड़े समझते थे वो अर्थव्यवस्था के चौथे स्तंभ हैं।
अब हम आपको बताते हैं कि शराब से किन किन राज्यों को कितनी आय होती है। दरअसल शराब को जीएसटी से बाहर रखा गया है, यानी राज्य अपने हिसाब से कर निर्धारित करते हैं। राज्यों के राजस्व में शराब पर लगने वाला एक्साइज टैक्स यानी आबकारी शुल्क का बहुत बड़ा योगदान होता है। शराब और पेट्रोल डीजल के जीएसटी से बाहर होने पर राज्य इन पर भारी टैक्स लगाकर अपना राजस्व बढ़ाते हैं। लॉकडाउन के बीच ही राजस्थान सरकार ने शराब पर एक्साइज टैक्स 10 फीसदी बढ़ाया, जबकि दिल्ली सरकार ने 70 प्रतिशत बढ़ा दिया। आपको बता दें कि देश के अधिकतर राज्यों के कुल राजस्व का 15 से 30 फीसदी हिस्सा शराब से आता है। उत्तर प्रदेश में शराब से मिलने वाला आबकारी शुल्क कुल राजस्व का करीब 20 फीसदी, करीब इतना ही राजस्व उत्तराखंड का भी आता है। लॉकडाउन के चलते पिछले तिरालीस दिन से शराब की बिक्री बंद होने से राज्यों की कमाई बंद हो गई थी, जबकि केरल, तमिलनाडु और महाराष्ट्र में सरकार कुल राजस्व का 10 फीसदी से कम शराब बिक्री से हासिल करती है, क्योंकि यहाँ शराब पर टैक्स दूसरे प्रांतों के मुकाबले कम है। हालांकि गुजरात, बिहार, मिजोरम और नागालैंड में पूर्ण रूप से शराबबंदी है। देखा जाए तो देश के पांच राज्यों में एक ही दिन में पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए की शराब बिक गई। एक दिन में उत्तर प्रदेश में 225 करोड़, महाराष्ट्र में 200 करोड़, राजस्थान में उनसठ करोड़, कर्नाटक में 45 करोड़ और छत्तीसगढ़ में 25 करोड़ रुपए की शराब बिकी। आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार 2019 के वित्त वर्ष में सभी राज्यों ने कुल मिलाकर 2.48 लाख करोड़ रुपए और 2018 में 2.17 लाख करोड़ रुपए और 2017 में 1.99 लाख करोड़ रुपए की कमाई की थी। यानी 2019 के आंकड़ों के अनुसार लॉकडाउन के पहले और दूसरे चरण में 40 दिनों के दौरान राज्यों को शराब से औसतन करीब सत्ताईस हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। लॉकडाउन में एक दिन में राज्यों को औसतन करीब छह सौ उन्यासी करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। यदि 2019-20 की बात करें तो सभी राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों को एक्साइज ड्यूटी के तौर पर एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा का राजस्व प्राप्त हुआ। 2018-19 में यह आंकड़ा करीब डेढ़ लाख करोड़ रुपए का था। यदि सबसे अधिक एक्साइज ड्यूटी यानी उत्पाद शुल्क पाने वाले शीर्ष पांच राज्यों की बात करें तो 2019-20 में उत्तर प्रदेश को इकतीस हजार करोड़ करोड़ रुपए से ज़्यादा प्राप्त हुए। वर्ष भर में पहले यह आंकड़ा करीब पच्चीस हजार करोड़ रुपए का था। दूसरे नंबर पर करीब इक्कीस हजार करोड़ रुपए के साथ कर्नाटक रहा। तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र रहा, जिसने सत्रह हजार करोड़ रुपए से अधिक की आय हुई। चौथे पायदान पर पश्चिम बंगाल करीब बारह हजार करोड़ रुपए के साथ रहा। तेलंगाना पांचवें स्थान पर था, जिसने एक्साइज ड्यूटी के तौर पर करीब ग्यारह हजार करोड़ रुपए जुटाए।
डब्ल्यूएचओ की 2018 की रिपोर्ट के अनुसार देश में 2005 में हर व्यक्ति 15 साल से ऊपर 2 लीटर 400 ग्राम शराब पीता था, लेकिन 2016 में यह खपत 5 लीटर 700 ग्राम हो गई। हालाँकि इसका मतलब यह नहीं है कि देश का हर व्यक्ति शराब पीता है। इसके साथ ही पुरुष और महिलाओं में भी हर साल शराब पीने की मात्रा में भी 2010 की तुलना में 2016 में बढ़ोतरी हुई। 2010 में पुरुष सालाना 7 लीटर 1 ग्राम शराब पीते थे, जिसकी मात्रा 2016 में बढ़कर 9 लीटर 400 ग्राम हो गई, जबकि 2010 में महिलाएँ 1 लीटर 300 ग्राम शराब पीती थी। 2016 में यह मात्रा बढ़कर 1 लीटर 700 ग्राम हो गई। डब्ल्यूएचओ की रिपोर्ट के अनुसार 2016 में भारत में शराब पीने की वजह से दो लाख चौंसठ हजार से ज़्यादा मौतें हुई थी। इनमें से एक लाख चालीस हजार छह सौ बत्तीस जानें सिर्फ लीवर सिरोसिस से गई थी, जबकि बयानवे हजार से ज़्यादा लोग सड़क हादसों में मारे गए थे। वहीं शराब की दुकानों पर देश भर में उमड़ी भारी भीड़ को देखते हुए शराब निर्माता कंपनियों ने लोगों के बीच आपस में सुरक्षित दूरी के निर्देश के उल्लंघन को देखते हुए सरकारों से एक बार फिर से शराब की ऑनलाइन बिक्री की अनुमति देने की मांग की है। कितनी हैरानी की बात है कि जो सरकारें शराब की बिक्री के विज्ञापन पर रोक लगाती हैं और करोड़ों रुपए के विज्ञापन देकर लोगों के बीच जागरूकता फैलाती हैं कि शराब स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, शराब नहीं पीना चाहिए, वहीं सरकारें corona जैसी विश्वव्यापी महामारी के समय भी शराब बेचकर धन इकट्ठा करने के अभियान में जुटी हुई हैं। आंकड़े बताते हैं कि शराब से सरकारों को जितना फायदा हो रहा है, उससे ज़्यादा देश के लोगों को नुकसान हो रहा है। शराब पीने से देश में लाखों की संख्या में लोग शुगर यानी मधुमेह, कैंसर, लीवर सिरोसिस जैसी गंभीर बीमारियों के शिकार हो रहे हैं और मौत के मुंह में जा रहे हैं। इतना ही नहीं, इस नशे के व्यवसाय के चलते लाखों परिवार, निर्दोष महिलाएं और बच्चे सत्यानाश हो रहे हैं, लेकिन सरकारों को इन सब की कोई चिंता नहीं है। ऐसे में सबसे बड़ा प्रश्न ये उठता है कि सरकार शराब बेचकर किसके लिए धन इकट्ठा कर रही है, इस धन से वह किसका विकास करेगी। आज बस इतना ही, धन्यवाद। Adhikar Express के नए वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी को जरूर दबाएं और लोक सेवा अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता के लिए हमारी मदद करें।